हलो दोस्तों वेलकम बैक तो माई चानल आज मैं आप से भी को एक सिंपल सा एंड वेरी नूट्रिशियस हेल्दी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वेरी सिंपल वेरी नाइस बच्चों को तो बहुत ही अच्छा लगेगा और इस रेसिपी को आप स्नाक के टाम में बच्चों को दे सकते हो बड़ी आप से पसंद से भी खालेंगे तो वह रेसिपी है ओट्सका लड़ू ओट्सका लड़ू आपके घर में बड़ी अराब से बना सकते हो, very simple ingredients से बना सकते हो, आपको चाहिए होता है, घी, जागरी, इलाइची पाउडर, और ओट्स, तो very easily, very बहुत ही जल्दी बन जाने वाले इस रेसिपी को जरूर देखिएगा, और ट्राइबी जरूर कीजिएगा, जरूर अपके बच्चों को बहुत ही अच्छा लगेगा, टीस्टी भी रहेगा, at the same time, बहुत ही healthy, nutritious food होता है, या लड़ो आपके बच्चों के लिए मिल जाता है, तो oats, इसका फाइदे अगर मैं बता दू, oats में बहुत सारा nutrients पाया जाता है, इसमें आपको minerals like iron, zinc, folate, उस तरह का minerals पाया जाता है, vitamins होते हैं, इसमें vitamin B, C, 12 होते हैं, तो बहुत ही अच्छा nutrients से भरा, ये oats आपके बच्चों को बड़ी अराम से आप दे सकते हो, जब बच् 3 महीनी को हो जाता है, आप solids शुरू कर चुके होते हैं, तो बच्चों को आप oats खिलाना शुरू कर दीजिएगा, ये बहुत ही मदद करता है, अंदर से immunity को बड़करार रखता है, strong बना कर रखता है, constipation problems हो रहा है, आपके बच्चों को उससे भी कम करने का एक हल होता है, DIY जो बलते हो, ऐसा home remedy अगर आपके बच्चों को constipation cashew हो रहा है, तो oats जरूर खिलाएगा, देरे देरे से जल्दी खतम हो जाएगा, अगर बच्चों को कोई भी acidity related gastronical problems हो रहा है, उसे भी कम करने में ये बहुत मदद करता है, अगर आप इसे रोज आपके बच्चों को ख deixar हम एक चाहे हो जाता है जिसाव जाता ह therefore हम थी आपके करता है और ऐसे बच्चों को ख़्याँड़नी कोखे शुट हो जाते हो अच्छी में अख ये ये अवच्छा आप आप सैगा में उसे जैसे ही जुटतो करके उसे जेसे आप बचू बना के देसकते हो गपाँग त अलग अलग बीमार यह जो होता है अंदर से उसे लड़ने में बहुत मदद करता है दोस्तों तो जरूर ओट्स अपके बच्चों को खिलाएगा ऐसा नहीं कि इम्मित होता है मैंने बहुत सारा लोगों को ऐसा बोलना देखा है सुना है इवन मेरे खुद के घर में भी बोलता ओट्स बच्चों को खिलाता है क्या ओट्स इस उमर में ही बच्चों को खिलाता है क्या और यह जैसा बच्चा 6 मंद का हो जाता है जब शुरू करते हो वही से उसमें ही ओट्स भी मिल जाता है ओट्स का बहुत ही अच्छा फाइदा होता है बहुत ही अच्छा न्यूट्र बच्चों का बहती जादा होता है अच्छों इन च्रीटा का ब्रहुत्था एंस इक बहुत बुस्टिंग वोता है बच्चों का बेंड पवरु बटे है तो ओअनीक बिनिफिट्स है दोस्थो जायाओ यह ज़ल्दी ड़ड़ बन के तायाँ हो जाएगा आप इंस्टेंटली बहुत ही जल्दी बना के आपके बच्चों को दे सकते हो खाने में स्नाक्स के टाइम में या जब भी बच्चा डिमांड करता है आप दे सकते हो बड़ी अराम से आपटाइट फुल रखने में बहुत मदद करता है तो चलिए आगे क्लिप में अने इसका रेसिप्पी रेकॉड करके रखी है तो जरूर इसे देखिएगा और ट्राइज़ कीजिएगा पसंद आया तो जरूर लाइक कर दीजिए गा और कॉमेंट सेशन में कॉमें करके बता जीजिएगा क्या अब कैसा लगा जो यहां पर जि नहीं मिलेगी तो उमेड करते हूं आपको यह वीडियो भी अच्छा लगेगा पसंद आएगा और शेयर भी कर देंगे इस वीडियो को आपके फैमिली और फ्रेंज के साथ तो चलिए अगविला क्लिप को देखिएगा थैंकियो सो मच तो दोस्तों ओट्स का लड़ू बनान इसे इस तरह से पाउडर फॉम के बनाने के बाद में इसमें जरह सा पानी डालके जरह देर आंच पे रख दूँगी ताकि उसमें जो भी डर्ट हो वो निकल के आ जाए और उसके बाद में स्ट्रेंड कर लोंगी तो इसी तरह के इनों तरीका होता है जो गूर को आप सीफ इसे जादर रोस्ट नहीं करना है जब तक वो धुम्ठ ब्रॉस्ट करना ए जब तक ही आपको रोस्ट करना है जिस लाइट ब्राउन, वो भी नूट्रियंस होता है वो लूस नहीं करना है तो आप मैं डाल रही हो, दो चमद जितना घर में ही बनाया हुआ घी और इसमें मै काजू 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 जरकाम क्वाइटिटी में लिया है और किश्मिष था तो इन्हीं दो ड्राइफ्रूट्स को में डालके लड्डूस में मिक्स कर दूंगे किश्मिष को वरी लाइट दीमियांच में ही इसे फ्राइ करना है अद्वाइज यह दाग लग जाएगा और इसका टेस्ट खराब हो जाएगा जब तक वह दीरी-दीरी से हलका हलका से फुलने लगेंगे अब देख सकते हो मतलब जाएगा एह पंद देख सकते वहा, गैसे में बनड़ा सकते हो जाएगा अराम से क्रमक ढले को और किये लिएक रशाष़ एकि आपानागिगा इस्टेसा सब्सक्राइब करते हो इसे आप ने फ्रिशी सब्सक्राइब हैं और इसे को में थरह कूँ आपचिग हो आप पौडर फर्म में चलेगा लेकिन मैं दरदर पीस लूँगी यहाँ इस तरह से देख सकते हो पर मैंने इसमें डाल दिया इस तसले में डाल दिया इसे और जो भी बचाता हो चुर में जो से भी घ्रांड कर लूँगी अब ग्राइंडिंग का काम हो गया अब उसमें मिला दूंगी मैं एक गूर का पानी आप देख सकते हो डर्ट कितना आया है दीरे दीरे से इस तरह से स्ट्रेंड कर लूँगी जब वो अटमेटिक लिए थंडा हो जाएगा ना तो जो भी डर्ट है वो नीचे बैठ जाएगा तो इस तरह से स्ट्रेंड करके आप यूज करना है गूर को मैंने इसमें डाल दिया है इलाइची पाउडर और ड्राइफ रूट्स मिक्स कर दोंगे उनली किश्मिश है अभी फिलाल तो किश्मिश डाल दिया मैंने उसमें और यह जो गूर का पानी है जराजरा डालके में इसे मिक्स करते जाओंगी अभी नो फॉदर फायर कुकिंग जिसे इस तरह से इंस्टेंटली मिक्स करना है जरा घाडा ही रखिएगा ज्यादा पानी ना बनाए इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा ताकि जो भी इंग्रीडियन्स आप इसमें डाले थे वो सारे की सारे अच्छे से मिल जुलना चाहिए इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा यह रहा हमारा लज्ड अच्छी से मिक्स कर दीचिएगा और यह रेडी हो गया यह है घसकस और घी लेरी हो यहां पर घसकस कोटिंग करने के लिए लिए लटूस जब बनते है उसके उपर जस्ट कोटिंग करने के लिए घसकस इसके अलब आप यूज कर सकते हो ड्राइ कोकनट पावजर या इवन त सकते हो तिल आपके पास रहा है ऐनवाज शन ऊसरीब सण दीर के लइभान पीर है तो पिल के लिए अच्छी है और यूज के लिए हरा पिक मिक्स कर लोगे और नहीं दूसरीबल चिपक चिपकता रहता है तो इसलिए घी लगाना जरूरी है तो गी को इस तरह से पाम में लगा दिया मैंने और वेरी जरा-जरा-जरा क्वाइंटिटी लेखे में यहां पर लडोस तैयर कर रहे हो इस तरह से रोलोड कर लेजिए का पाम में है और एक गोल रडी हो जाएगा उसके उपर आप इस तरह से कोटिंग करके रख दीजिएगा घस-घस को तो चोटे-चोटे बॉल्स बनाएंगे तो बच्चे खेलते-खेलते अच्छी से खाल लेंगे बड़े-बड़े हो ना तो बड़े-बड़े ही चाहिए तो बना लीजिए जिसे आपके मर्जी तो ल ज़रूर ट्राइ कीजिएगा इनिंग स्नैک्स के ताइम मिद मॉनिंग स्नैक्स के ताइम में अपको बच्चों को दे सकते हो बिहती नूर्टिशिस यम्मी लडूस होते हैं बच्चों को भी बसंद आता है बड़े भी खा सकते हैं, ऐसा ने कि बच्चे लोग ही खाना है, बड़े लोग भी अराम से खा सकते हो, क्योंकि ओट्स वैसे भी डाइटिंग में शामिल करते हैं, जिन लोगों को वेट लॉस करना हो, या डाइटिंग करना हो, ओट्स तो खाते ही हैं, तो ओट्स इस तरह से भी खाले सकते हो, इसमें उपमा भी बनता है, किछ्टी भी बनता है, टोट्स में कही तरह के भी ट्राइ कर सकते हो रेसिपी, तो ये वाला लड्डू का रेसिपी कैसा लगा, जरूर कॉमेंट सेशन में कॉमेंट कर दीजीगा, थैंक यू झाले सुपेी बनता है... झाल झाल